Subscribe to our channel and press the bell icon.
प्रिय विद्यार्थी मित्रों, sir Abdul sattar Khan YouTube channel में आपका स्वागत है। 10th Hindi Lokwani, ये आठवीं कविता है जिसे करमवीर, इसके प्रश्न उत्तर और स्वाध्याय का video करने जा रहे हैं। आपको हमारा video पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस video को आखिर तक देखिए। Let's begin. प्रश्न पहला है, सूचनानुसार कृत्य कीजिए, संजाल पूर्ण कीजिए और कृति पूर्ण कीजिए। पहला वाला है करमवीर इनमें परिवर्तन करते हैं, दूसरा करमवीर नहीं करते। पहला है करमवीर इनमें परिवर्तन करते हैं असंभव कार्य में, बाधाएं, कठिन काम में और देश की हालत में। दूसरा है करमवीर नहीं करते, अपने समय को यूं ही बिताना, काम करने की जगह बातें बनाना, आजकल करते हुए दिन गंवाना, प्रयत्न करने से जी चुराना, ये नहीं करते। विशेषताएं लिखिए करमवीर काम करते समय। और चौथा है कविता में इस अर्थ में आए शब्द लिखिए। पांचवा, कविता की अपना अपनी पसंदीदा चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए। करमवीर काम करते समय काम कितना भी कठिन हो पर उकलाते नहीं हैं, अपने समय को व्यर्थ नहीं बिताते, काम करने की जगह बातें नहीं बनाते, काम को आरंभ करके छोड़ते नहीं हैं। कविता के शब्द कर्मभूमि, कार्यथल, आकारण, वृथा, आकाश, गगन, विश्वास, भरोसा। अब जो पंक्तियां हैं जिसका हमने अर्थ बताना है, जो कभी अपने समय को यूं बिताते हैं नहीं, जो कभी अपने समय को यूं बिताते हैं नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं, आजकल करते हुए जो दिन गंवाते हैं नहीं, यत्न करने में कभी जो जी चुराते हैं नहीं। इसका उत्तर है, कवि करमवीरों द्वारा निष्ठापूर्वक अपने काम को करने के बारे में बताते हुए कहते हैं कि करमवीर काम करते समय अपना पूरा ध्यान केवल अपने काम पर ही लगाते हैं। वे इस बात का ध्यान रखते हैं कि उनका थोड़ा सा भी समय बर्बाद ना हो। वे काम करने में विश्वास करते हैं, काम करने के बजाय इधर उधर की बातें बनाना उन्हें पसंद नहीं है। वे कोई भी काम को तुरंत शुरू कर देते हैं, आजकल करते हुए वे काम में देरी नहीं करते। करमवीर कोशिश करने से भी कभी जी नहीं चुराते। ये इसका उपयोजित लेखन है, मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन करना है। एक हंस और एक कौवे में मित्रता, ये बुरी संगति का परिणाम, इसका हमने यहाँ पर नाम दिया है। एक नगर खाना हंस का बिल्कुल ना खाना, आहट पाकर काय का का उड़ जाना, हंस का पकड़ा जाना। परिणाम शीर्षक में सड़क के किनारे एक वृक्ष पर एक कौवा रहता था।
ये परिणाम और शीर्षक, ये हमने चार चीज़ें देखना है। सबसे पहले देखेंगे इसका आ, इसकी कहानी कैसे लिखेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं। मैं सड़क के किनारे एक वृक्ष पर एक कौवा रहता था। वहीं पास के एक तालाब में एक हंस रहता था। इन दोनों में अच्छी मित्रता थी। दोनों साथ साथ रहते और खुश थे। दोनों दूर दूर तक आकाश में उड़ते भी थे। एक दिन कौवा और हंस साथ साथ उड़ रहे थे। उन्होंने ग्वाले को सिर पर दही पात्र लेकर जाते हुए देखा। दही देखकर कौवे के मुंह में पानी आ गया। उसने हंस से कहा, चलो हम दोनों दही की हांडी पर बैठकर दही का स्वाद ले। हंस ने कहा, इस तरह चोरी से किसी की चीज़ खाना अच्छी बात नहीं है, मैं तो नहीं जाऊंगा। इस पर कौवे में हंस को अपनी मित्रता की कसम दिलाई और बलपूर्वक खींचकर उसे दही की हांडी पर ले गया। कौवा चोंच नचा नचा कर दही खाने लगा, जबकि हंस चुपचाप हांडी पर बैठा रहा। अचानक ग्वाले को हांडी पर किसी पक्षी के होने की भनक लगी। वो एक हाथ से हांडी पकड़कर दूसरे हाथ से हांडी के ऊपर टटोलने लगा। यह देखकर कौवा तुरंत उड़ गया, पर हंस ग्वाले के हाथ में लग गया। क्रोधित ग्वाले ने हंस को मार डाला। हंस ने दुष्ट कौवे की संगति की, इसीलिए उसे जान से हाथ धोना पड़ा। इसकी सीख क्या है? दुष्ट की संगति से हमेशा दूर ही रहना चाहिए।